ओम शान्ति, 28-7-2022 के बाबा के अनमोल साकार धारना युक्त मधुरमाहबा के हैं, जिनमें बाबा ने कहा है बच्चे एक तो ठकना नहीं है, अठक बनना है, अलर्ट, दूसरा बाबा ने कहा परतिग्या करनी है, कौन से, कौन से परतिग्या करनी है, बहुत बच्चों ने बाबा के ये परतिग्या की हुई भी है, तो परतिग्या करनी हमें किसी को भी दुख नहीं देना है, सब को सुख देना है, और सुख लेना है, यग्ये की पालना किन बच्चों, यग्ये से पालना किन बच्चों की होती है, बाबा ने कहा, सासाथ बाब बाबा की याद में बना भोजन, बाबा की याद में ही खाना है, क्योंकि अन का मन पर प्रभाव पड़ता है, जैसा अन ऐसा मन, तो मन को शक्तिशाली बनाने के लिए योगी आत्मा को बाबा की याद में बना भोजन, बाबा की याद में ही सविकार करना चाहिए, सुनते हैं मदुरमावाके, मीथे बच्चे, तुम्हें पढ़ाई में कभी ठकना नहीं हैं, आठक बनना हैं, आठक बनना अर्थात कर्मा तीत अवस्ता को पाना, तुम बच्चों ने अभी कौन सी परतिग्या की हैं और क्यों, आंसर, तुमने परतिग्या की हैं, किसी को भी दुख नहीं देंगे, की हैं न सब नहीं, चाहिए मन्सा से, वाचा से, कर्मना से, किसी को भी दुख नहीं देंगे, हर आत्मा को कोई कैसी भी हैं, सुख देना है और सुख लेना हैं सब को सुख का रास्ता बताएंगे सेकिंड पॉइंट कुश्चन है किन बच्चों की पालना यग्य से होती है किन की पालना यग्य से होती है इस जो अपनी कुट रस्टी समझते हैं अर्थात पूरा दिल से सब कुछ शरेंडर करते हैं वह रहते भी ग्रष्ट व्यवहार में हैं धन्दा भी करते हैं लेकिन ट्रस्टी है तो जैसे शिप बाबा की खजाने से खाते हैं घर में रहें परिवार में कहीं भी रहते हैं भंडारे से हम पलते हैं, अमारी पालना पालनहार शुबाबा ही कर रहा हैं, गीत तुम ही हो माता पिताब, उम्शन्ति, बच्चों को बाप मिला हैं और अब अन्भों से कहते हैं, बरोबर कांटे से फूल और कोई बना नहीं सकते, भारत, दैवी फूलों का परिस्तान था, अभी कांटों का जंगल हैं, तुम बच्चे अभी जो सुनते हो, वह महाभाग की सुनते हो, यह सुनाने वाला उच्टेउच बाप है न, उनकी हर एक बात माहन है, माहन सुख का सागर है, माहन ज्यान का सागर है, माहन शान्ति का सागर है, बच्चे अच्छी रीती समझ च आगे हर बात में काटे थे, हर करम इंद्रियों से एक दूसरे को दुख देते थे, अब हम खुद ही करम इंद्रियों से किसी को दुख ना देने की परतिग्या करते हैं, जैसे बाप दुख हरता, सुख करता हैं, वैसे बच्चों को भी बनना हैं, कोई को भी दुख नहीं दे यह सब ब्रह्मा कुमार कुमारियें किसकी मत पर चलते हैं आप सब किसकी मत पर चलते हो शिरी मत पर ब्रह्मा की मत गाई हुई हैं यूं तो सभी को कह देते हैं गुरु ब्रह्मा गुरु विश्णु परंतु गुरु को फिर भगवान नहीं कह जाता हैं उन्हों को देवता क पहा जाता है, मात पिता भी उनको नहीं कह सकते, तो बाबा ने समझाया है, लोकिक मात पिता से तो अल्प काल सुख का परसा मिलता है, वह मिलते हुए भी फिर परलोकिक मात पिता को याद करते हैं, ब्रह्मा विश्नु शंकर को तो नहीं याद करेंगे, उनको मात पिता नही कहते हैं, इतनी सब बच्चे किसको मात पिता कहना सके उन्हां स्वरकमिलक्षमिनान को भी सब मात पिता नहीं कह सकते हैं, परमपिता परमात्मा को ही कहते हैं क्योंकि वे निराकार है ना केवल मात्पिता लेकिन बंधु सखास्वामी सर्वसंबंदी हमारा निराकार श्यव बाबा है बाकि किसी भी देवी देटाओं को भी मात्पिता और संबंद से निभाई ऐसा नहीं है यह परलू के मात्पिता क किरपा बहुत मांगते हैं अभी तुम बचे जानते हो बेहत का बाप कैसे आशिवाद अत्वा किरपा करते हैं ऐसे तो नहीं कहते आईश्वान भाव चिरंजीव भाव बाप द्वाकर सहज राज्योग और घ्यान की शिक्षा देते हैं आशिवाद बाप किरपा भक्ती में धेर देते हैं एक दो को अच्छी द्रिश्टी रखना दया द्रिश्टी रखना इसे नहीं कोिछ देखने से देवता बन जाते दोड़ा होता हैं अभी तुम जानते हो वही निराकार इस साकारतन में आये हैं मम्मा बाबा दादा तो यह क्या हो गया मम्मा बाबा दादा तो यह कोटम्ब हुआ ना ईश्वर्य परिवार इतनी penny पाध्शाला थोड़ा शहर से दूर होनी चाहिए यहां भी देखो शहर से कितना दूर है जितने भी हमारे रिट्रीर सेंटर है इतनी बड़ी-बड़ी उनिवर्स्टियां वो तो शहर से दूर है बाकी यह पार्शालादी तो शहर में होती है और वहीं होनी पड़ेंगी क्योंकि शहर वाले सब भी आकर के ज्यानियों की सिक्षा लेंगे लेकिन फिर भी बाबा कहते हैं थोड़ा दूर होना चाहिए शोर स्राबे में नहीं होना चाहिए शहर से कितना दूरे कितना संना का लगा हुआ है मदुबन को बाबा बता रहे हैं क्योंकि हमें चाहिए शांति और हमको जाना है शांतिधाम, शांतिधाम किसको कहा जाता है, यह तुम अभी समझते हो, आत्मा तो है ही शांत स्वरोप, मन को शांती चाहिए, ऐसे नहीं कह सकते, आत्मा में ही मन बुद्धि है ना, आत्मा शरीर से अलग-अलग है, ना कान को शांती नहीं चाहिए, शांती चाहिए आत्मा को, क्या कहते हैं, मैं आत्मा और मेरा शरीर, चलो कोई आत्मा को नहीं जानता, पर हमेशा कहते हैं मेरा शरीर, तो जब मैंने ये कहा मेरा शरीर तो सिद्ध होता है, इससे कोई और अलग है, जो कह रही है, मेरा शरीर, तो आत आत्मा कहती है मेरा शरीर है शरीर नहीं कहता मैं आत्मा हूँ तो शान्ति किसको चाहिए आत्मा को चाहिए ना कि शरीर को वह इमर्ट सब होता है जब शरीर मिले आत्मा में ही सारा खेल भरा हुआ है इतनी छोटी सी आत्मा में कितना पार्ट है शरीर मिलने से ही वह पार्ट जाएगी यह भी अभी तुम जानते हो बरोबर देवी देवता धर्म बाली आत्मा में 84 जन्मों का पार्ट है यह अभी तुम जानते हो सत्युग में नहीं जानेंगे इस समय गाया भी जाता है हीरे जैसा जनम अमुलक क्योंकि तुम अभी इश्वरिये उलाद बने हो मामा बाबे कहते हो न अज्यानकाल में जो गाते थे तुम मात पेता हम बालक तेरे यह किसकी महिमा है यह भी नहीं जानते थे तुम प्रैक्टिकल में अभी सुक घनेरे का बर्सा ले रही हो अभी समझते हो जनम जन्मान पर शाष्टर पढ़ते भी नीचे उतरते आई हैं य भक्ती की बड़ी समगरी है वेद शाष्टर अथाएं हैं लिष्ट निकालो तो बड़ी लिष्ट हो जाएगी सारी दुनिया में क्या क्या कर रहे हैं कितने मेले मलाकरे आधी होते हैं आप बाप कहते हैं बच्चे आधा कल भक्ती करते करते ठक गए हैं इस पढ़ाई में तो ठकने की बात ही नहीं, इसमें तो और ही खुशी होती है, क्योंकि यहां है कमाई, कमाई में कभी उबासी जुटका नहीं आने चाहिए, धारना कच्ची है, नौलेज की वेल्यू का पता नहीं है, तो सुष्टी आती है, बाप की याद में बैठने से भी बहुत कमाई होती इसमें ठकना नहीं है विवेक कहते हैं तुमको अठक जरूर बनना है पुर्शार्थ करते अठक अर्थात कर्मतीत अवस्था को पाना है अब जो पुर्शार्थ करेंगे माला कितनी छोटी है प्रजा तो बहुत बनती है बाबा तो पुर्शार्थ कराते रहते हैं कहते हैं फ अडॉप्टेड बच्चे नहीं कहेंगे, शिप बाबा के बच्चे अर्थात आत्माई तो हैं ही, अज्ञानकाल में भी शिप बाबा कहते रहते हैं, परन्तों शिप बाबा कौन हैं, उसका क्या पार्ट हैं, ये कोई नहीं जानते, शिप बाबा कहते हैं, मेरा भी ड्रामा म किसे करने हैं बच्चों की बाबा ग्यान और योग से मुझे कहते ही हैं परलोकिक मा पिता ऐसे हुए है हमको राज्योग सिखा रही हैं हाँ शरी निर्वा तो सबको करना ही है परहिच के लिए ही समझाया जाता है आप अभी तिर कोई वस्तु नहीं खानी है बाकी घर में तो रहना है सरेंडर हो गया बाबा ये सब कुछ आपका है बाबा का सब कुछ समझ कर चलते हैं तो वो जो खाते हैं सो यग्य का हम ट्रस्टी हैं हम यग्य का खाते हैं वो तो सतोगुणी ही है अगर अरपण में नहीं है अपने को ट्रस्टी नहीं समझते फिर वह यग्य का नहीं हुआ सुपष्ट किया बाबा ने, पहले तो अपने को प्रष्टी समझना है, मानुशी कहते भी हैं इश्वर ही सबको देने वाला है, देवताओं की पूजा करते हैं, समझते हैं, उन्हों द्वारा मिलता हैं, गुरु से मिलता हैं, ऐसे भी समझते हैं, परन्तो देने वाला सबको एक बाप है, जर्मूर्तियों की पुजा करते हैं, गुरुओं को मानते हैं, लेकिन बाबा ने का वो कुछ नहीं देते हैं, भक्ती मारग में भी जो जिसको मानता है याद करता है, उसके द्वारा मैं उसको साक्षात कार्वी कराता हूं और उसके मनों कामना पूरी होती है सबका दाता एक है भक्ती मारग में हर एक इशवर के पास इंशोर करते हैं समझते हैं दूसरे jnm में मिलेगा, तुम भी सब कुछ बाबा के पास इंशोर करते हो ये सिख्षा मिलती है दोसरे जनम के लिए, अच्छे कर्मों का फल मिलता है. इश्वर अरपन में करते हैं. इश्वर को अरपन करते हैं Dat отв इंशोर करते है. और यह है डिरिक्ट वे परणपिता प्रमात्माव को जानते नहीं तो सब कुछ अरपन नहीं करते यहां को अरपन करते हैं बापकेते हैं आपने को ट्रश्टी समझो। तुम जो खाते वो शम्झो। हम शिप बाबा के यग्जी का खाते है, संभाल भी करनी होती है, कोई तमोगनी भोग लगा न सके, मंदिर में भी शुद्ध भोग लगता है, वह वैसनों ही रहते हैं विकारी तो सबी हैं निर्विकारी चरियर यहां आई कहां से लक्षमी नान के चरियर है ब्रष्टाचारी ब्रच्जारी विकारों को कह जाता है अभी तुम बच्छे समझते हो हम मात-पिता के सन्मुख बैठे हैं जिसको आधा कल्ब पोकारा आदा कल भक्ती करने वाले ही यहां आएंगे बहुत तीकी भक्ती करते हैं तुम बच्चों को फिर तीखा ज्यान उठाना है थोड़े में ही राजी नहीं होना है कितनी पॉइंच दी जाती हैं समझाने के लिए बुढ़ियां तो इतना समझना सके उनको फिर बाबा कहते हैं तुम किसी को सरफ यह समझाओ कि पड़लो की बाप का परिच्चे है तो उस बाप को याद करो तुम भक्त हो वो भगवान है भगवानों वाच्चे तुम मेरे को याद करो तो तुम मेरे मुक्तिधाम में आ जाएंगे कृशन कहेंगे मेरे बैकॉंट में आ जाएंगे पहले तो निर्वान दाम में जाना है न तो जरूर निराकारी बाप को याद करना पड़े कृशन भी देधारी हो गया उनको याद करना गोया पांच तत्तों के बिनाशी शरीर को याद करना ये तो भक्ति मारत को गया अब तुम बच्चे जान गए हो कि भक्ति का कितना विस्तार है सैकिन में इस ज्यान से स्वरक का वर्सा मिल जाता है दिन के बाद रात और रात के बाद दिन भक्ति है रात ठोक रेखाते हैं न इसलिए नाम ही रखा है अंधियारी रात जानते भी हैं ब्रह्मा का दिन ब्रह्मा की रात विश्णू के लिए क्यों नहीं कहते ये ज्यान अभी मिलता ही है तुम ब्रह्मनों को इसलिए ब्रह्मा के लिए गायर हुआ है ब्रह्मा ही दिन और रात को जानते है ब्रह्मा जानते हैं अब रात पूरी, वो दिन होना है, तो ब्रह्मनों का है दिन और रात, इस समझने की बाते हैं ना, विश्मु ऐसे नहीं कहेंगे हमारी रात और दिन, तुम कह सकते हो, इस ज्यान से ही हम इतनी उची प्रालब्द पाते हैं, फिर यह ज्यान गुम हो जात हैं, ड्रामा में यह शाष्त्रादिवी नूंधिव यह हैं, फिर वही शाष्त्र बनेंगे, बाप आकर सत्ति बताते हैं, यह भक्ति मारक की सामगरी फिर से वही निकलेगी, बुरी माताओं को यह भी याद करा दो, कि ओंचे से ओंचा है शुपाबा, जो परम धाम में रह हैं, वह हैं उचा, ठाओ, मूल वतन, फिर मूल वतन में हैं, ब्रह्मा, विश्नो, शंकर, फिर स्थूल वतन में आओ, तो पहले लक्षमी नान का राज्य, जो नहीं रचना, बाबा रच रहे हैं, पतितों को पावन बना रहे हैं, कहते भी हैं, पतित पावन आओ, तो को हे आत्में अब घर जाना हैं, तुम आत्मां को ले जाना हैं, शरीर तो सब के खतम हो जाएंगे, आत्मा के नाते सब भाई भाई हैं, ब्रदर्स हैं, फिर शरीर के नाते भाई बहन, बहुत मिठी मिठी बाते हैं, तुम यहां होस्टल में बैठे हो, स्कूल में भी पढ करके पढ़ते हैं और कोई घर से ही आकर के पढ़ते हैं बहने जो रहती हैं कई भाई भी समरपन हैं सब बहने होस्टल में रहती हैं तुम यहां के रहवासी हो होस्टल में इसलिए रखते हैं कि बाहर का संग न लगे यहां तुमको निरिविकारियों का संग है अच्छा आज तो ब्रह्मा भोजन है, शिप बाबा तो खाते नहीं, वो तो अभोगता है, देवताओं को ब्राह्मनों का भोजन अच्छा लगता है, क्योंकि इस ब्राह्मनों के भोजन से देवता बनते हैं, तो ब्राह्मनों के भोजन का कितना महतव है, उनका बहुत असर पड़ता है, त सारा दिन शीप बाबा की याद में रहकर कोई स्वदर्शन चक्र फिराते भूजन बनाएं, ऐसे योगी चाहिए, बाबा को ऐसे योगी चाहिए, पवित्र तो बहुत होते हैं, विद्वा मातात्वा कुमारियां भी पवित्र होते हैं, पर उन्तु योगनी भी होना, उनको थोड़ी बाबा का परिच्या है, वो कोई थोड़ी बाबा को याद करते हैं, योगनी नहीं है, हाँ, पवित्र हैं, योगनी के हाथ का बनाया हुआ भोजन मिले तो तुमारी बहुत उनक्ति हो जाए, पांसात ऐसे योगी बच्चे हों, जो याद में रहकर भोजन बनाए इस से तुमारी अवस्ता बहुत अच्छी हो जाएगी और योग में बहुत मदद मिले की, अच्छा, मीथे मीथे सिकी लदे, बच्चों प्रते, मात, पिता, बाप, दादा का, याद, प्यार, गुड मॉर्निंग, डाइमड मॉर्निंग, रोखानी बाप की रोखानी बच् हम रोखानी बच्चों की, रोखानी मात, पिता, बाप, दादा को याद, प्यार, गुड मॉर्निंग, डाइमड मॉर्निंग, ओम, नमस्ते धार्ना के लिए मुख्य सारे हैं, मात, पिता को फॉलो करते हुए, ज्यान, योग से सब की पालना करनी हैं, उसी पालना में रहना हैं, ज्यान, योग में तीखा जाना हैं सेकंड पॉइंट, पावित्र और योगिनी के हाथ का भोजन खाने हैं, बुद्धी कुशुद बनाने के लिए भोजन की बहुत प्रहिज रखनी हैं, बुद्धी शुद रहे, बाबा की याद सहच हो जाए, उसके लिए नमबर वन है, खान पीन की प्रहिज बरतान, स्वा परिवर्तन द्वारा विश्व परिवर्तन के निमित बनने वाले सर्व खजानों के मालिक प्वाओ, आपका स्लोगन है, कौनसा बदला ना लो बदल कर दिखाओ स्वा परिवर्तन से विश्व परिवर्तन, कई बच्चे सोचते हैं, ये ठीक हो, तो मैं ठीक हो जाओ, ये सिस्टम ठीक हो, तो मैं ठीक रहू, क्रोद करने वाले को शीतल कर दो, तो मैं शीतल हो जाओ, ये खिट-किट करने वाले किनारे कर दो, तो सेंटर ठीक हो जाए, ये सोचना ही रॉंग है, पहले स्वा को बदलो, तो विश्व बदल जाएगा, इसके लिए, स्वा को बदलने के लिए बाबा ने कहा, इसके लिए सर्व खजानों के मालिक, बन समय परमान खजानों को कारिय में लगाओ, स्लोकन, सर्व शक्तियों की लाइट सदा साथ रहे, तो माया दोर से ही भग जाएगे, अमरत वेले की पॉइंट है, विश्टार बहुत है न, एक एक नाम को समृति में लाओ, और स्वरू को बन अनभाव करो, जो बाबा ने नाम भी दिये हैं हम बच्चों को, तिर काल दर्शी हैं, तिर नेतरी हैं, स्वदर्शन चक्रधारी हैं, जहन के नूरी रतन हैं, लाडले बच्चे हैं, तो ये एक एक स्वरूप भी, अगर समृति में लाएं, तो समर्थ बन जाएं, फिर उसका अनभाव करो, सिरफ रप्रपीचनी करना, समर्थी स्वरूप बनने का आनद अतिन्यारा और प्यारे हैं, जैसे बाप आप बच्चों को नूरी रतन नाम की समर्थी दिलाते हैं, बाप के नैनों के नूर, नूर की क्या विशेष्टा होती है, नूर का करतब भी क्या होता है, नूर की शक्ति क्या होती है, ऐसी अनभूतियां करो,